भिंडी की सब्जी तो हम सभी को बहुत पसंद आती है, लेकिन आज मैं इसे थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनाऊंगी। आज मैं बनाऊंगी Masala Bhindi Bhurji की रेसिपी। चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। यहाँ पर मैंने ली है 500 ग्राम भिंडी, जिसे मैंने साफ तरीके से धो के सुखा लिया था और इसको बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसको मैंने 15 मिनट के लिए पंखे में सुखा लिया था और साथ ही मैंने यहाँ पर कढ़ाई रख ली है गैस पे और इसमें मैंने ऐड किया 3 बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच जितना जीरा, साबुत जीरा ऐड कर लिया और कुछ सेकंड के लिए हमें इसे फ्राई कर लेना है। जीरा हमारा फ्राई हो जाए तो मैंने इसमें ऐड किया प्याज। 2 छोटे साइज के प्याज को बारीक काट लिया है, उसे ऐड कर लिया और इसे 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ऐसे फ्राई कर लेंगे। इधर प्याज थोड़ा सा फ्राई हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट। इसे ऐड कर लिया और कुछ सेकंड के लिए इसको भी हमें फ्राई कर लेना है। ये जब फ्राई हो जाए तो मैंने इसमें ऐड किया 2 से 3 ग्रीन चिली, हरी मिर्च को बारीक बारीक काट के ऐड कर लिया है। कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूंगी बारीक कटा हुआ टमाटर। एक छोटे साइज का टमाटर लिया हुआ है और टमाटर को हमें 2 से 3 मिनट के लिए ऐसे फ्राई कर लेना है। अब मैंने इसमें ऐड किया आधा चम्मच नमक ताकि टमाटर जल्दी से पक जाए और इसे ऐसे मिला लेना है। ये मैंने मिला लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी बारीक कटी हुई भिंडी और इसे ऐसे मीडियम फ्लेम पे 3 से 4 मिनट के लिए ऐसे फ्राई कर लेना है। अब मैं भिंडी को ऐसे खुला ही छोड़ के मीडियम फ्लेम पे 3 से 4 मिनट के लिए पका लूँगी ताकि इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए। बीच-बीच में चलाते ज़रूर रहें इसे, वरना भिंडी नीचे से जल सकती है। ऐसे चला लें। इधर भिंडी हमारी सही ढंग से फ्राई हो चुकी है। मैंने इसमें ऐड किया ये हल्दी पाउडर 1/4 चम्मच और 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, 1/4 चम्मच Black pepper powder और साथ ही मैंने लिया है 1 टीस्पून धनिया पाउडर और यहाँ पर लिया है आधा चम्मच जीरा पाउडर। इसके साथ ही मैंने लिया है आधा चम्मच garam masala पाउडर और आधा चम्मच मैंने लिया है Chat masala पाउडर। और इन मसालों को इस भिंडी के साथ ऐसे मिलाते हुए 3 से 4 मिनट के लिए पका लेंगे। ये मैंने मिला लिया है। अब मैंने इसमें ऐड किया 100 ग्राम जितना पनीर।
पनीर को दो से तीन मिनट के लिए ऐसे फ्राई कर लेंगे भिंडी के साथ। ऐसे चलाते हुए मिला लें इसे। ये देखिए हमारी Masala Bhindi Bhurji की रेसिपी बनके बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।